Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं बताने वाली हूँ बाईसवां पुरुष FIFA World Cup 2022 जो दोहा कतर में आयोजित हुआ है। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद सभी टॉपिक आपके क्लियर हो जाएंगे, एक भी डाउट नहीं रहेगा। तो चलिए जानते हैं बाईसवां FIFA World Cup 2022 के बारे में डिटेल में। तो दोस्तों, इसका आयोजन हुआ दोहा कतर में, यानी कतर की राजधानी, कतर देश की राजधानी दोहा में। कब हुआ? 20 नवंबर से 18 दिसंबर 2022 तक। यह कतर के पांच शहरों में आयोजित हुआ, Lusail, Al Khor, Doha, Al Rayyan, Al Wakra में। जैसा कि फीफा वर्ल्ड कप प्रत्येक चार वर्षों पर आयोजित होता है, यह 1942 व 1946 में दूसरे विश्व युद्ध के कारण नहीं हुआ। एंड दोस्तों, हम जान लेते हैं कि पुरुष फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुआ था। तो पुरुष फीफा वर्ल्ड कप की पहली बार शुरुआत हुआ था 13 जुलाई 1930 में उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में, और इसका विजेता भी बना उरुग्वे। तो क्वेश्चन यहाँ पूछेगा कि प्रथम फीफा वर्ल्ड कप का विजेता कौन था? उरुग्वे। कहाँ पर आयोजित हुआ था? उरुग्वे। कब आयोजित हुआ था? तो 13 जुलाई 1930 में। एंड दोस्तों, इक्कीसवां FIFA World Cup 2018 में रूस में हुआ था, जिसका विजेता फ्रांस था। एंड तेईसवां FIFA World Cup 2026 कहाँ होगा? तो संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा, इन तीन देशों में संपन्न होगा। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि अगला फीफा वर्ल्ड कप छब्बीस तेईसवां दो हज़ार छब्बीस कहाँ होगा? तो तीन देशों में होगा, संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा में। एंड दोस्तों, महिला फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुआ था, यानी कि प्रथम महिला फीफा वर्ल्ड कप कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में। एंड अगला यानी नेक्स्ट 2023 में कहाँ होगा महिला फीफा वर्ल्ड कप? तो ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड में होगा। अब दोस्तों, फीफा के बारे में जो संगठन है जो पूरे वर्ल्ड में फुटबॉल खेल का संचालन करती है, उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जैसे कि फीफा, जिसका फुल फॉर्म होता है federation international de football association. इसकी स्थापना 21 मई 1904 पेरिस, फ्रांस में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय है ज्यूरिख, स्विट्जरलैंड। एंड इसकी प्रथम अध्यक्ष हैं थे रॉबर्ट गुएरिन, फ्रांस के। एंड इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं जियानी इन्फेंटिनो, स्विट्जरलैंड के। एंड दोस्तों फीफा में 211 राष्ट्रीय संघ शामिल हैं। तो दोस्तों ये नहीं हम ये हमने मुख्य पॉइंट जान लिया जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट था। अब हम डिटेल में बात करेंगे बाईसवां फीफा वर्ल्ड कप 2022 के बारे में। जैसा कि आपने जाना, FIFA World Cup 2022 दोहा कतर में आयोजित हुआ 20 नवंबर से 18 दिसंबर तक। इसमें कुल 32 टीमें भाग ली एंड कुल चौसठ मुकाबले खेले गए, यानी कि मैच खेले गए। एंड FIFA World Cup 2022 में पहला मैच किसके किसके बीच हुआ? तो कतर और इक्वाडोर के बीच हुआ। कब? 20 नवंबर 2022 को। एंड फाइनल मैच किसके किसके बीच खेला गया? तो फ्रांस और अर्जेंटीना के मध्य खेला गया लुसैल स्टेडियम में 18 दिसंबर 2022 को। जैसा कि यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है कि फाइनल मैच किसके किसके बीच खेला गया, तो फ्रांस अर्जेंटीना के बीच। किस स्टेडियम में खेला गया, तो लुसैल स्टेडियम में। ये आपको ध्यान में रखना है। एंड दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप 2022 की विजेता कौन देश बना, तो अर्जेंटीना। यह तीसरा बार फीफा वर्ल्ड कप जीता है 2022 में। एंड अर्जेंटीना के टीम के कप्तान थे लियोनेल मेसी। और जैसा कि अर्जेंटीना जो है फाइनल में फ्रांस को 4-2 के पेनल्टी शूटआउट से फ्रांस को हराकर 36 साल बाद फीफा वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया। एंड उपविजेता है फ्रांस। उपविजेता कौन सा देश है? फ्रांस है, जिसके कप्तान, टीम के कप्तान थे ह्यूगो लोरिस। जैसा कि दोस्तों सर्वाधिक बार फीफा वर्ल्ड कप किस देश ने जीता है, ये बार बार क्वेश्चन आता है। तो सर्वाधिक बार फीफा वर्ल्ड कप जीता है ब्राजील। अब तक में कुल पांच बार जीता है, उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इक्यानवे एंड दो हज़ार दो। एंड उसके बाद इटली चार बार जीता है, उन्नीस सौ तिरालीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ बयासी, दो हज़ार छः। एंड जर्मनी भी चार बार जीता है, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ नब्बे, दो हज़ार चौदह। अर्जेंटीना जो है तीन बार जीता है, जो 2022 का विजेता है, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ छियासी, दो हज़ार।
एंड फ्रांस दो बार जीता है उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार अठारह। उरुग्वे जो है दो बार जीता है, एक प्रथम फीफा वर्ल्ड कप 1930 एंड 1950। इंग्लैंड एक बार उन्नीस सौ छाछठ में जीता है, स्पेन 2010 में जीता है। अब बात करते हैं दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप 2022 के आधिकारिक शुभंकर क्या है। तो आधिकारिक शुभंकर है लाइव। लाइव जो है अरबी शब्द है जिसका अर्थ होता है विशेष गुण व क्षमता वाला खिलाड़ी। जैसा कि दोस्तों इससे पहले जो आयोजित हुए हैं उसके शुभंकर के बारे में हम जान लेते हैं, वो भी एग्जाम में पूछ सकता है। जैसे कि उन्नीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2010 अफ्रीका में आयोजित हुआ था, जिसका शुभंकर था जाकुमी। एंड बीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2014 जो ब्राजील में आयोजित हुआ था उसका शुभंकर था फुलेका। एंड इक्कीसवां फीफा वर्ल्ड कप 2018 जो रसिया में आयोजित हुआ था जिसका शुभंकर था जबीवा का। एंड बाईसवां 2022 दोहा कतर में आयोजित हुआ है जिसका शुभंकर है लाइव। अब बात करते हैं आदर्श वाक्य यानी मोटो क्या था। 2022 फीफा वर्ल्ड कप का मोटो था एक्सपेक्ट अमेजिंग, यानी कमाल की अपेक्षा करें। इसका अर्थ होता है कमाल की अपेक्षा करें। एंड दोस्तों आधिकारिक मैच गेंद का नाम क्या है 2022 फीफा वर्ल्ड कप का? तो अल रिहला। क्या है? अल रिहला। ये अरबी भाषा में है जिसका अर्थ होता है यात्रा। एंड दोस्तों नेक्स्ट है official sponsor. 2022 FIFA world cup का ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन कौन कंपनी है, जैसे कि कौन किसको किसको मिला है दोस्तों स्पॉन्सर? तो इसमें है Byju's, Qatar energy, crypto dot com. जो बैजूज है यह प्रथम भारतीय कंपनी है जिसे फीफा वर्ल्ड कप की स्पॉन्सर मिली है। अब बात करते हैं दोस्तों इनाम कितना मिला, इनामी राशि क्या है फीफा वर्ल्ड कप 2022 की विजेता और उपविजेता को कितना कितना मिला। तो विजेता टीम को 22 मिलियन डॉलर यानी कि तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए मिले एंड उपविजेता को 30 मिलियन डॉलर यानी 248 करोड़ रुपए मिले। एंड दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप 2022 में किसको किसको कौन से पुरस्कार मिले, तो कौन कौन से पुरस्कार फीफा वर्ल्ड कप में दिए जाते हैं? तो सबसे पहले गोल्डन बूट, गोल्डन बूट पुरस्कार किसको मिला? तो यह किलियन एम्बाप्पे जो फ्रांस के हैं उनको मिला। इन्होंने आठ गोल किया। जैसा कि गोल्डन बूट सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है, तो किसको दिया गया? किलियन एम्बाप्पे जो फ्रांस के हैं, इन्होंने आठ गोल किया। एंड दूसरे नंबर पर गोल किए आपके लियोनेल मेसी ने सात गोल।
एंड नेक्स्ट है गोल्डन ग्लव पुरस्कार किसको दिया गया 2022 फीफा वर्ल्ड कप में? जैसे कि गोल्डन ग्लव पुरस्कार सबसे बेस्ट गोलकीपर को दिया जाता है, तो किसको दिया गया 2022 में गोल्डन ग्लव? एमिलियानो मार्टिनेज को, जो अर्जेंटीना के हैं। नेक्स्ट है गोल्डन बॉल पुरस्कार किसको दिया गया 2022 फीफा वर्ल्ड कप में? तो गोल्डन बॉल जो है पूरे टूर्नामेंट में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है। तो गोल्डन बॉल किसको दिया गया? लियोनेल मेसी को, ये अर्जेंटीना के थे। तो दोस्तों आपको याद रखना है गोल्डन बूट दिया गया किलियन एम्बाप्पे को, एंड गोल्डन ग्लव दिया गया एमिलियानो मार्टिनेज को, एंड गोल्डन बॉल दिया गया लियोनेल मेसी को। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों कि अभी तक दो उन्नीस सौ तीस से 2022 तक में फीफा वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा गोल किसने किए हैं? तो सबसे ज्यादा गोल किए हैं मिरोस्लाव क्लोज, ये जर्मनी के हैं। इन्होंने अभी तक में 16 गोल किए हैं 24 मैच में। एंड दूसरे स्थान पे है क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो पुर्तगाल के हैं, इन्होंने 15 गोल किए हैं 19 मैच में। तो दोस्तों ये था फीफा वर्ल्ड कप 2022 के बारे में सभी जानकारी। इससे बाहर आपके किसी भी एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं आ सकता, तो 2-3 बार आप इसको आसानी से देख लेंगे, आपके माइंड में सेट हो जाएगा। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जान लेते हैं, जैसे कि अर्जेंटीना 2022 फीफा वर्ल्ड कप का विजेता है, तो अर्जेंटीना के बारे में हम उसकी राजधानी, मुद्रा, राष्ट्रपति और संसद का क्या नाम है इसके बारे में जान लेते हैं। क्योंकि दोस्तों जो आप केवीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें Gk भी आएगा, Current Affairs भी आएगा, तो जी Current Affairs के अंतर्गत ये सभी पूछ सकता है। जैसे कि दोस्तों अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स है एंड इसकी मुद्रा का नाम है अर्जेंटीना पेसो एंड राष्ट्रपति हैं अल्बर्टो फर्नांडीज एंड अर्जेंटीना की संसद का नाम है राष्ट्रीय कांग्रेस। अब जान लेते हैं दोस्तों जैसा कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 आयोजित कहाँ पे हुआ है, तो कतर में हुआ है। तो इसके बारे में भी थोड़ा डिटेल में हम लोग, अ, संक्षेप में जान लेते हैं। इसकी कतर की राजधानी है दोहा, इसकी मुद्रा का नाम है रियाल, इसकी संसद का नाम है मजालिस अंस भूरा एंड प्रधानमंत्री हैं शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल थानी, इतना बड़ा नाम है। तो दोस्तों ये था फीफा वर्ल्ड कप 2022 के बारे में सभी इंपॉर्टेंट बातें जो आपके एग्जाम्स में, किसी भी एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि मेरे चैनल पे फिजिकल एजुकेशन से related most important questions and theoretical videos and previous year MCQs question के सभी टॉपिक पूरे कर दिए गए हैं और डेली बेसिस में यहाँ पे एमसीक्यूज का प्रैक्टिस भी कराया जा रहा है आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए दोस्तों। और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।